जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel career point पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लेकर आए सामान्य विज्ञान के 100 महत्वपूर्ण प्रश्न। दोस्तों आज की इस वीडियो में जो क्वेश्चन है वो घटना चक्र से रिलेटेड है, तो अगर आप लोग ये वीडियो लगाते हैं तो दोस्तों ये रहेगी आपकी मास्टर वीडियो सभी एग्जाम्स के लिए। 100 क्वेश्चन है, जिनमें से आप लोग अगर 40 क्वेश्चन कर लेते हैं तो आप अपने एग्जाम को अच्छे अंक के साथ क्रैक कर पाएंगे। तो इस वीडियो को लास्ट तक लगाइए बगैर स्किप किए, और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। हो सके तो आज दोस्तों प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए और वीडियो के लास्ट में हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी, ताकि आपके कमेंट के आधार पर हम और अच्छी वीडियो आपको अगली वीडियो प्रोवाइड कर सकें। अगर आप किसी टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो वो भी हमें कमेंट करके बताइएगा, आपको उस टॉपिक पर भी वीडियो बनाकर दी जाएगी। तो चलिएगा दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं, देखते हैं आज की वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है।
पहला क्वेश्चन है, दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? तो देखिए दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? मूल शंकर। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, आर्य समाज को किसने भारतीय शांति का जन्मदाता कहा था? तो देखिए किसने कहा था? वेलेंटाइन सिरोल ने कहा था। आर्य समाज के भारतीय शांति का जन्मदाता कहा गया है वेलेंटाइन सिरोल के द्वारा। ऑप्शन ए आपका सही होगा। नेक्स्ट देखिए, तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ हुआ था? देखिए कहाँ पर हुआ था? सही आंसर होगा पाटलिपुत्र। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, सोलह महाजनपदों की सूची किसमें सम्मिलित है? तो देखिए किसमें सम्मिलित है? सही आंसर होगा अंगुत्तर निकाय। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, राज्यसभा की प्रथम महिला महासचिव कौन थी? सही आंसर होगा B S Ramadevi. Option D आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दूरदर्शन द्वारा प्रायोजित पहला धारावाहिक सीरियल कौन सा था? सही आंसर होगा हम लोग। ऑप्शन सी। नेक्स्ट देखिए, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन था? सही आंसर होगा लॉर्ड पामर्स्टन। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सूर्य हमारे सौरमंडल का केंद्र है, इसे किसने प्रतिपादित किया था? सही आंसर होगा कोपरनिकस। ऑप्शन ए कोपरनिकस के द्वारा कहा गया है सूर्य हमारे सौरमंडल का केंद्र है। अगला क्वेश्चन है, न्यूनतम नगरीकृत राज्य कौन सा है? सही आंसर होगा हिमाचल प्रदेश। ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, भारत में नहरों का सबसे बड़ा जाल निर्माण के लिए कौन विख्यात है? सही आंसर होगा फिरोज शाह तुगलक। नहरों का सबसे बड़ा जाल निर्माण जो है वो फिरोज शाह तुगलक के द्वारा किया गया था। ऑप्शन डी आपका सही रहेगा। नेक्स्ट देखिए, विद्रोही कवि किसको कहा जाता है? सही आंसर होगा काजी नजरुल इस्लाम को। किसको कहा गया है? काजी नजरुल इस्लाम को विद्रोही कवि के नाम से पुकारा गया है। ऑप्शन ए आपका सही होगा। नेक्स्ट देखिए, भारत का मैकियावेली किसे कहा जाता है? भारत का मैकियावेली कहा जाता है चाणक्य को। ऑप्शन बी आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक शुद्ध स्वर्ण सिक्के किसने प्रचलित किए? किसने किए थे? कुषाण वंश ने। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, भूमि देने की सामंती प्रथा किसने प्रारंभ की? किसने की थी? हर्षवर्धन ने। सामंती प्रथा को, ठीक है, शुरुआत किसने की थी? हर्षवर्धन ने। ऑप्शन ए आपका सही होगा। नेक्स्ट देखिए, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ। राजतत्व सिद्धांत की स्थापना करने वाला पहला शासक कौन था? कौन था? बलबन। राजतत्व सिद्धांत की स्थापना करने वाला पहला शासक था बलबन। ऑप्शन डी आपका सही होगा। नेक्स्ट देखिए, विक्टोरिया जलप्रपात का संबंध किस नदी से है? सही आंसर होगा जाम्बेजी नदी, ऑप्शन ए। नेक्स्ट देखिए, भारत के एक अरबवें शिशु का नाम क्या है? तो क्या नाम है? आस्था। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। भारत के एक अरबवें शिशु का नाम क्या है? आस्था। नेक्स्ट देखिए, पोर्ट ब्लेयर कहाँ पर स्थित है? पोर्ट ब्लेयर कहाँ स्थित है? देखिएगा दक्षिण अंडमान में। ऑप्शन सी आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, गुरुमुखी लिपि किस गुरु ने विकसित की थी? तो सही आंसर होगा गुरु अंगद ने। ठीक है, गुरुमुखी लिपि जो है वो गुरु अंगद के द्वारा विकसित की गई थी। ऑप्शन डी आपका राइट होगा। नेक्स्ट देखिए, भारतीय संघ के अंतर्गत किस राज्य को मिलाने का अधिकार किसको प्राप्त है? किसी भी राज्य को मिलाने का भारत के अंदर किसको प्राप्त है ये अधिकार? तो देखिए किसको? संसद को। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। किसी भी राज्य को भारतीय संघ के अंतर्गत शामिल करना संसद को अधिकार प्राप्त है। नेक्स्ट देखिए, केंद्र राज्य संबंध किस अनुसूची के अंतर्गत वर्णित है? तो देखिए सही आंसर क्या होगा इसका? सातवीं अनुसूची के अंदर वर्णित है। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, धर्म की स्वतंत्रता से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है? धर्म की स्वतंत्रता से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है? अनुच्छेद 25, आर्टिकल 25 जो है वो धर्म की स्वतंत्रता से संबंधित है। ऑप्शन सी आपका सही होगा। नेक्स्ट देखिए, अमीर खुसरो किन दो भाषाओं का विद्वान था? तो देखिए सही आंसर होगा हिंदी और फारसी। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध पर विजय प्राप्त की थी। तो देखिए कब प्राप्त की थी? 712 ईस्वी में। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध पर विजय प्राप्त कर ली थी 712 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, अर्जुन पुरस्कार जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? सही आंसर होगा एन लम्सडेन। पहली महिला थी, भारतीय महिला थी जिसने अर्जुन पुरस्कार जीता था। ऑप्शन बी आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, अर्जुन पुरस्कार जीतने वाला प्रथम भारतीय क्रिकेटर कौन है? तो देखिए सही आंसर होगा सलीम दुर्रानी। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। सलीम दुर्रानी जो है पहले भारतीय क्रिकेटर जिन्होंने अर्जुन पुरस्कार जीता था। अगला क्वेश्चन है, डेट हिट शब्द किस खेल से संबंधित है? डेट हिट शब्द जो है वो संबंधित है घुड़दौड़ से। ऑप्शन डी आपका सही होगा। नेक्स्ट देखिए, चमत्कारी सचिन पुस्तक के लेखक कौन है? कौन है? लोकेश थान। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, मैसूर एक्सप्रेस किस क्रिकेट खिलाड़ी को कहा जाता है? तो देखिए मैसूर एक्सप्रेस किस क्रिकेट खिलाड़ी को कहा जाता है? सही आंसर होगा श्रीनाथ। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। श्रीनाथ को क्या कहा गया है? मैसूर एक्सप्रेस इनका उपनाम दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, बंकर शब्द किस खेल से संबंधित है? बंकर शब्द किस खेल से संबंधित है? पोलो से। ऑप्शन सी आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में मुगल सत्ता की स्थापना किस लड़ाई के बाद हुई थी? तो देखिए किस लड़ाई के बाद? पानीपत की पहली लड़ाई के बाद। ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा। पानीपत की पहली लड़ाई के बाद भारत में मुगल सत्ता जो है स्थापित की गई थी। ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट देखिए, जहांगीर के दरबार में जेम्स प्रथम का राजदूत कौन था? कौन था? सर टॉमस रो जो है जहांगीर के दरबार में जेम्स प्रथम के राजदूत बनकर आए थे। ऑप्शन ए आपका सही होगा, सर टॉमस रो। नेक्स्ट देखिएगा, इस्लाम का सबसे बड़ा शत्रु किसे कहा जाता है? इस्लाम का सबसे बड़ा शत्रु किसको कहा जाता है? राजपूत राजा धंग को। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, राजपूत राजा धंग को इस्लाम का सबसे बड़ा शत्रु बतलाया गया है। अगला क्वेश्चन है, औरंगजेब ने बीजापुर पर कब विजय प्राप्त की थी? औरंगजेब ने बीजापुर पर विजय कब प्राप्त की थी? सोलह सौ छियासी में। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस मुगल सम्राट के शासनकाल में उपनिषद का फारसी में अनुवाद हुआ था? तो देखिए किसके काल में? शाहजहां के काल में। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, शाहजहां के काल में उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किया गया था। और ये कौन थे? मुगल सम्राट थे, आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, जिम्नास्टिक खेल में प्रत्येक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? जिम्नास्टिक खेल में प्रत्येक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? सही आंसर होगा आठ। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, एयरफोर्स फ्लाइंग कॉलेज कहाँ पर स्थित है? एयरफोर्स फ्लाइंग कॉलेज कहाँ पर है? देखिए जोधपुर में। ऑप्शन बी आपका सही आंसर होगा जोधपुर। नेक्स्ट देखिए, केंद्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान कहाँ है? केंद्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान जो है वो स्थित है नागपुर में। ऑप्शन ए आपका सही होगा। नेक्स्ट देखिए, दिल्ली का प्रथम सुल्तान कौन था जिसने दक्षिण भारत को पराजित करने का प्रयास किया? दिल्ली का प्रथम सुल्तान कौन था जिसने दक्षिण भारत को पराजित करने का प्रयास किया? कौन था? सही आंसर होगा अलाउद्दीन खिलजी। ऑप्शन डी आपका सही रहेगा। नेक्स्ट देखिए, भौतिकवादी दर्शन के प्रवर्तक कौन थे? भौतिकवादी दर्शन के प्रवर्तक कौन थे? चार्वाक। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, व्यास नदी का प्राचीन नाम क्या था? व्यास नदी का प्राचीन नाम क्या था? विपाशा। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, श्रीनगर की स्थापना किसने की थी? किसने की थी? अशोक ने। राजा अशोक के द्वारा श्रीनगर की स्थापना की गई। ऑप्शन ए आपका सही होगा। अगर आपने फ्रेंड्स अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, जो भी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम पर जल्दी से शेयर कर दीजिए ताकि और बच्चे इस वीडियो का फायदा उठा सकें आप सभी के सहयोग से। तो देखिए अगला क्वेश्चन, विक्रमादित्य के बाद गद्दी पर कौन बैठा था? कौन? कुमारगुप्त प्रथम। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। ठीक है, विक्रमादित्य के बाद गद्दी पर जो है कुमारगुप्त प्रथम को बैठाया गया था। नेक्स्ट देखिए, भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है? भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है? वुड डिस्पैच को। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, वुड डिस्पैच। अगला क्वेश्चन है, गदर पार्टी की स्थापना कब हुई थी? गदर पार्टी की स्थापना हुई थी कब? देखिएगा 1913 में। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, 1913 में गदर पार्टी की स्थापना की गई। अगला क्वेश्चन है, साबरमती आश्रम की स्थापना कब की गई? साबरमती आश्रम की स्थापना की गई थी कब? 1916 में। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, 1916 में साबरमती आश्रम की स्थापना की गई। अगला क्वेश्चन है, गांधी जी ने साबरमती से दांडी की यात्रा कितने समर्थकों के साथ की? तो देखिए सही आंसर होगा 78। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, 78 समर्थकों के साथ गांधी जी ने साबरमती से दांडी की यात्रा जो है वो की थी। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन, सप्तवर्षीय युद्ध का प्रारंभ कब हुआ था? तो देखिए कब हुआ था, सही हो जाएगा 1756। ऑप्शन ए आपका सही होगा, सप्तवर्षीय युद्ध के प्रारंभ जो है वो हुआ था 1756 में। नेक्स्ट देखिए, सबसे अधिक लंबा दिन और रात किस ग्रह पर होता है? सबसे अधिक लंबा दिन और रात जो है वो कहाँ पर होती है? सही आंसर होगा शुक्र ग्रह पर। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, शुक्र ग्रह को पृथ्वी की बहन, जुड़वा बहन कहा जाता है पृथ्वी की। ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए सभी। अगला क्वेश्चन है, कृष्ण देव राय किसके समकालीन थे? कृष्ण देव राय किसके समकालीन थे? बाबर के। ऑप्शन ए बाबर आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, पूरब का मोती किसे कहा जाता है? पूरब का मोती किसे कहा जाता है? किसको? श्रीलंका को। ऑप्शन डी आपका सही होगा। नेक्स्ट देखिए, सुंडा गर्त किस महासागर में स्थित है? सुंडा गर्त किस महासागर में स्थित है? हिंद महासागर में। ऑप्शन ए आपका सही होगा, हिंद महासागर। अगला क्वेश्चन है, रोजगार गारंटी योजना का प्रारंभ कब से किया गया? रोजगार गारंटी योजना का प्रारंभ कब से किया गया? 2 फरवरी 2006 से। ऑप्शन सी आपका सही होगा, 2 फरवरी 2006। नेक्स्ट देखिए, वर्मी कल्चर किससे संबंधित है? वर्मी कल्चर किससे संबंधित है? केंचुआ पालन से। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, केंचुआ पालन। अगला क्वेश्चन है, पूर्ण रूप से देश का पहला भारतीय बैंक कौन सा था? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ चुका है आप लोगों के लिए, जो बैंकिंग की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए अच्छा क्वेश्चन है। तो देखिए पूर्ण रूप से देश का पहला भारतीय बैंक कौन सा था? पीएनबी, पंजाब नेशनल बैंक जो है पूर्ण रूप से भारत का पहला बैंक था। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, PNB, Punjab national bank. Next देखिए, नटराज मंदिर कहाँ स्थित है? नटराज मंदिर कहाँ पर है? तो देखिए चेन्नई के अंदर। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, चेन्नई। अगला क्वेश्चन है, अमेरिका कब स्वतंत्र हुआ था? अमेरिका, अमेरिका कब स्वतंत्र हुआ था? सही आंसर होगा सत्रह सौ छिहत्तर में। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, एशिया में सर्वप्रथम औद्योगिक विकास किस देश में हुआ? एशिया में सर्वप्रथम औद्योगिक विकास हुआ था कब, कहाँ पर? जापान में। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, सबसे अधिक जो है औद्योगिक विकास जापान देश के अंदर हुआ है। अगला क्वेश्चन है, डिवाइन कॉमेडी के रचनाकार कौन है? डिवाइन कॉमेडी के रचनाकार कौन है? दांते। ऑप्शन सी आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी ग्यारह सौ अड़सठ में। ऑप्शन बी आपका सही आंसर होगा ग्यारह सौ अड़सठ। नेक्स्ट देखिए, पाकिस्तान के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? पाकिस्तान के प्रथम प्रधानमंत्री थे कौन? लियाकत अली खान। ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, जिंदा पीर के रूप में कौन विख्यात था? जिंदा पीर के रूप में कौन विख्यात था? औरंगजेब। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, औरंगजेब। अगला क्वेश्चन है, यात्री कर किसने बंद करवाया था? यात्री कर किसने बंद करवाया था? देखिए फ्रेंड्स, ये करवाया था अकबर ने। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। ठीक है, हिंदुओं से यात्रा कर लिया जाता, मुसलमानों से यात्रा कर लिया जाता था, तो वो कर जो होता था यात्री कर बोलते थे उसको, और वो बंद किया था अकबर ने। नेक्स्ट देखिए, लिंगायत संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? लिंगायत संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? वासव। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, वासव यहाँ पे राइट आंसर। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन, हिंदू महासभा के संस्थापक कौन थे? हिंदू महासभा के संस्थापक थे कौन? मदन मोहन मालवीय। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, अमेरिका के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? कौन थे? जॉन एडम्स। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, जॉन एडम्स तो है अमेरिका के प्रथम उपराष्ट्रपति रह चुके हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन थी? विश्व की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन थी? तो देखिए इसका सही हो जाएगा Maria Isabel Peron. Option C आपका सही हो जाएगा, मारिया इसाबेल पेरोन जो है विश्व की पहली महिला राष्ट्रपति थी। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय झंडा अपनाने वाला प्रथम देश कौन सा है? तो देखिए कौन सा है, इसका सही आंसर हो जाएगा डेनमार्क। ठीक है, डेनमार्क जो है राष्ट्रीय झंडा अपनाने वाला पहला देश बना था। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हरगोविंद खुराना को किस वर्ष नोबेल पुरस्कार मिला था? तो देखिए किस वर्ष, इसका सही आंसर हो जाएगा 1968 में। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। ठीक है, हरगोविंद खुराना को नोबेल पुरस्कार दिया गया था उन्नीस सौ अड़सठ में। नेक्स्ट देखिए, विश्व कप फुटबॉल जीतने वाला प्रथम देश कौन सा है? कौन सा है? सही आंसर होगा उरुग्वे। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए। जो साथी नया है चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, सभी विश्व कप फुटबॉल प्रतियोगिता में भाग लेने वाला एकमात्र देश कौन सा है? सभी विश्व कप फुटबॉल प्रतियोगिता में भाग लेने वाला एकमात्र देश है कौन सा? ब्राजील। ऑप्शन सी आपका सही होगा। नेक्स्ट देखिए, दक्षिण का ब्रिटेन किसे कहा जाता है? दक्षिण का ब्रिटेन किसको कहा जाता है? सही आंसर होगा न्यूजीलैंड। ऑप्शन ए आपका सही होगा। ठीक है, न्यूजीलैंड को दक्षिण का ब्रिटेन कहा गया है। नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन है, डेथ वैली किस देश का सबसे सूखा प्रदेश है? डेथ वैली देखिएगा, सही आंसर होगा अमेरिका। ठीक है, अमेरिका देश का सबसे सूखा प्रदेश है डेथ वैली, किसका इसका नाम दिया गया है। ऑप्शन डी आपका सही होगा। नेक्स्ट देखिए, बुल फाइटिंग किस देश का राष्ट्रीय खेल है? तो देखिए किस देश का है? स्पेन देश का। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। ठीक है, बुल फाइटिंग एक गेम है जिसमें राष्ट्रीय खेल जो है ये एक राष्ट्रीय खेल है स्पेन देश का। ठीक है, याद रखिए। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन है, शिक्षा को अनिवार्य बनाने वाला पहला देश कौन सा है? शिक्षा को अनिवार्य बनाने वाला देश है पर्शिया। ऑप्शन ए आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन, भारत में प्रथम नियमित जनगणना किसने करवाई थी? तो देखिए किसने, इसका सही आंसर होगा लॉर्ड रिपन। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, फोर्ट विलियम का प्रथम अध्यक्ष किसे बनाया गया था? फोर्ट विलियम का पहला अध्यक्ष देखिएगा सर चार्ल्स आयर को बनाया गया था। Option A sir Charles Eyre आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, बीसीसीआई की स्थापना कब हुई थी? बीसीसीआई की स्थापना कब हुई थी? सही आंसर होगा 1928, 1928 में बीसीसीआई की स्थापना की गई थी। ऑप्शन बी आपका सही होगा। नेक्स्ट देखिए, पहला विश्व कप फुटबॉल कब खेला गया था? देखिए कब खेला गया था, सही आंसर हो जाएगा 1930 में। ठीक है, 1930 में पहला विश्व कप फुटबॉल खेला गया था। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, हिमालय मुख्य रूप से कितने समानांतर श्रेणी में विभक्त है? सही आंसर होगा 3। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो देखिए कौन था, सही आंसर होगा लॉर्ड विलियम बेंटिक। ठीक है, भारत के पहले गवर्नर जनरल थे Lord William Bentinck. Option C आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, किस अनुच्छेद के तहत कहा गया कि संघ की शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी? किस अनुच्छेद के तहत कहा गया कि संघ की शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी? तो देखिए अनुच्छेद तिरपन, आर्टिकल 53 के तहत कहा गया कि संघ की शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी। ऑप्शन डी आपका सही होगा, अनुच्छेद तिरपन। नेक्स्ट देखिए, भारत में कंपनी के अधीन प्रथम गवर्नर जनरल कौन हुआ है? तो देखिए कौन थे, सही आंसर होगा वारेन हेस्टिंग्स। ठीक है, कंपनी के अधीन थे और पहले गवर्नर जनरल थे वारेन हेस्टिंग्स। ऑप्शन ए आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, ईरान का नेपोलियन किसे कहा जाता है? ईरान का नेपोलियन कहा गया है नादिर शाह को। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, नादिर शाह। अगला क्वेश्चन है, भारत का नागरिक मूल अधिकार का हनन होने पर किस अनुच्छेद के तहत सर्वोच्च न्यायालय में अपील कर सकता है? तो देखिए किस अनुच्छेद के तहत, सही हो जाएगा अनुच्छेद 32। आर्टिकल 32 के तहत भारत का नागरिक मूल अधिकार का हनन होने पर सर्वोच्च न्यायालय में अपील कर सकता है। ठीक है, मूल अधिकारों का हनन होने पर आर्टिकल 32 के तहत अपील कर सकता है सर्वोच्च न्यायालय में। नेक्स्ट देखिए, भारत का नागरिक मूल अधिकार का हनन होने पर, ये रिपीट हो रहा है फ्रेंड्स, तो इसका क्वेश्चन का वही आंसर होगा। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए, भारत का सबसे बड़ा गिरजाघर कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा गिरजाघर है, देखिएगा कौन सा, सेंट कैथेड्रल। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, सेंट कैथेड्रल आपका राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए, टंगस्टन का गलनांक लगभग कितना होता है? टंगस्टन का गलनांक लगभग कितना होता है? तो देखिए कितना, पैंतीस पैंतीस सौ डिग्री सेल्सियस। ऑप्शन बी जो है वो आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, मानव शरीर का सर्वाधिक कोलेस्ट्रॉल बनाने वाला स्थान कौन सा है? मानव शरीर का सबसे अधिक कोलेस्ट्रॉल बनाने वाला स्थान है कौन सा? यकृत। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, डी। ठीक है, यकृत के अंदर सबसे अधिक कोलेस्ट्रॉल बनता है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय आपात के समय किस अनुच्छेद में दी गई स्वतंत्रता समाप्त हो जाती है? तो देखिए सही आंसर होगा अनुच्छेद 19। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, नाटो की स्थापना कब की गई थी? तो देखिए नाटो की स्थापना हुई थी 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास। ठीक है, 4 अप्रैल 1949 में नाटो की स्थापना की गई। ऑप्शन ए आपका सही होगा। नेक्स्ट देखिए, देश का पहला विद्युत संयंत्र की स्थापना कब हुई थी? देश के पहले विद्युत संयंत्र की स्थापना हुई थी कब? उन्नीस सौ उनहत्तर में। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा 1969। अगला क्वेश्चन है, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? कौन सी है? अनाई मुदी। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, अनाई मुदी यहाँ पे राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिएगा, बिना ताज का बादशाह किसे कहा जाता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, सही आंसर होगा सुरेंद्रनाथ बनर्जी को। ठीक है, बिना ताज का बादशाह कहा गया है। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, सुरेंद्रनाथ बनर्जी। नेक्स्ट देखिए, कोलकाता सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कब हुई थी? कोलकाता सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई थी सत्रह सौ चौहत्तर में। ऑप्शन ए आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन, पोंग बांध किस नदी पर स्थित है? पोंग बांध किस नदी पर है? व्यास नदी पर। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, थीन बांध किस नदी पर स्थित है? थीन बांध किस नदी पर है? देखिएगा रावी नदी पर। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, रावी नदी। अगला क्वेश्चन है, माप तोल की दशमलव प्रणाली किस देश की देन है? माप तोल की दशमलव प्रणाली जो है वो देन है फ्रांस की। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, फ्रांस। नेक्स्ट देखिए, विश्व में सर्वप्रथम आर्थिक नियोजन की शुरुआत किस देश से की गई? आर्थिक नियोजन की शुरुआत किस देश से की गई थी? सोवियत रूस से। ऑप्शन ए आपका सही होगा, सोवियत रूस। आज का आखिरी क्वेश्चन, प्रथम वित्त आयोग का गठन कब किया गया? प्रथम वित्त आयोग का गठन देखिए कब किया गया था? उन्नीस सौ इक्यावन, नाइनटीन फिफ्टी वन में किया गया। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, उन्नीस सौ इक्यावन में प्रथम वित्त आयोग का गठन किया गया था। तो क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं। आई होप आपको क्वेश्चन अच्छे लगे हों, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करेंगे। एक एक लाइक आपका इंपॉर्टेंट है। आपके एक लाइक से यहाँ पर दस बच्चों तक ये वीडियो पहुंचेगी, वो भी यहाँ पर जुड़ सकेंगे और अपने एग्जाम की अच्छे से तैयारी कर सकेंगे। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करेंगे और जो भी नया है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन को ऑन करना बिल्कुल न भूलिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।